नमस्ते भाइयों, नमस्ते। मैं हूँ VIRAJ DIXIT, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel cricket betting tips में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आज जो है second T20 Australia versus England का, उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन जितनी मुझे है मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पिछला जो मैच था इन दोनों के बीच England vs Australia में, तो उसका जो पेड काम था मैंने आपको यहाँ पर वीडियो में स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, फ़ोटोज़ लगा दूंगा, जो काम था वो जो किया था उसका आप देख लेना एक बार। उमदा मैच हुआ था, हमारी टीम इंग्लैंड थी, उमदा प्रॉफिट कमाया। बाकी अगर हम आज की बात करें तो इस वीडियो को थोड़ा आगे ले चलता हूँ England vs Australia second T20 match में। अगर प्लेयर्स की मैं बात करूँ तो पिछला जो मैच था, अगर इंग्लैंड के बैटिंग की मैं बात करूँ तो जोस बटलर और मलान दोनों ने अच्छा खेला था। बटलर ने शुरू में ऐसे मारा था कि जैसे लग रहा था कि 200 रन ना बन जाए। बेयरस्टो हालांकि बहुत दिक्कत में थे, उनको समझ नहीं आ रहा था कैसे खेले, उनको बहुत दिक्कत आ रही थी और कैच आउट हो गए थे। बाकी अगर बेंटन की बात करें तो इनको मेरे ख्याल से ओपनिंग में ही रखना था ताकि मिडल ऑर्डर थोड़ा और स्ट्रांग हो सके, लेकिन इनका जो मैनेजमेंट है वो थोड़ा अलग है, तो बेंटन को नीचे खिलाया इन्होंने और वो ज़्यादा उमदा परफॉर्म नहीं कर पाए। बाकी अगर कैप्टन मॉर्गन की बात करें तो ये भी जल्दी आउट हो गए थे, मोइन अली भी जल्दी आउट हो गए थे, हालांकि इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ काफ़ी अच्छा किया था। बाकी टॉम कुरान की अगर बात करें तो टॉम कुरान को इस मैच में जगह नहीं मिलेगी, उनके जो भाई है सैम करन, तो सैम करन को ये लोग लेंगे। तो ये थी इंग्लैंड की जो परफॉर्मेंस है बैटिंग ऑर्डर की। वही अगर मैं आपको बता दूं यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स कैसे थे, तो वार्नर जो थे, वार्नर ने काफ़ी अच्छी ओपनिंग की और इनके साथ जो कैप्टन फिंच थे, दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी चली। ऐसा लगता था कि टारगेट हालांकि बहुत कम था, लेकिन ऐसा लग रहा था इनके रन मारने के जो तरीके थे, जो इनका परफॉर्मेंस चल रहा था, जैसे ये 200-250 रन चेस कर रहे हो। आगे अगर बात करें स्मिथ की, तो स्मिथ ज़्यादा नहीं चले, हालांकि इनसे बहुत उम्मीदें थी मुझे कि ऑस्ट्रेलिया की टीम, टीम से ये अच्छे करेंगे। मैक्सवेल, मैक्सवेल तो जल्दी आउट हो गए। बाकी मैक्सवेल और स्टोइनिस से मुझे कोई मतलब कि ये नहीं था कि ये अच्छे करेंगे। एलेक्स कैरी से थोड़ी मुझे होप थी कि ये ऑस्ट्रेलिया के लिए अच्छे करेंगे, लेकिन खैर पिछले मैच में ये नहीं चले। बाकी अगर अगर की बात करें एस्टन अगर की, तो इनको बटलर ने काफ़ी धोया शुरू शुरू में ही, तो आगे इन्होंने विकेटें निकाली या नहीं निकाली वो मैंने अभी देखा नहीं है और इतना डिटेल में इस वीडियो में मैं जाऊंगा भी नहीं। तो सीधा मैं बात करता हूँ आज के मैच की।
आज का जो मैच है वो अभी चालू होगा सिक्स फोर्टी फाइव पी एम को। अगर दोनों टीम की अगर मैं बात करूँ तो चेंजेस मेरे ख्याल से कोई नहीं है, सिर्फ इंग्लैंड में वही चेंज है एक, ये सैम करन को फिर से लेके आएंगे। बाकी कोई चेंज मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं देता है कि कोई टीम करना चाहेगी। फ़िलहाल मैनेजमेंट के ऊपर है, अगर उन्होंने चाहा तो वो टॉस के बाद कर सकते हैं। तो दोनों टीम के अगर मैं दोनों अगर टीम की मैं बात करूँ यहाँ पर तो दोनों टीम भी काफ़ी अच्छी है। मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बोला था कि ऐसा कुछ नहीं है कि एक टीम वीक है और एक बहुत ही स्ट्रांग है, दोनों भी टीम काफ़ी अच्छी है, दोनों सेम है। पिछले मैच में मैंने आपको बोला भी था कि भाव बहुत 97 का ओपन होगा और खैर वैसा ही हुआ। तो तो रिकवरी प्लान का जो ये सीरीज़ है हमारा England vs Australia का जो फर्स्ट मैच है रिकवरी प्लान का, वो काफ़ी उम्दा गया है, काफ़ी लोग उसमें जुड़े थे, उनको प्रॉफिट करवाया है। बाकी आज सेकेंड T-20 है, आज रिकवरी जो फेज़ है, रिकवरी जो फेज़ है इस सीरीज़ का, उसका सेकंड मैच है। रिकवरी जो हमने चालू की है, रिकवरी टू रिकवरी सीरीज़, तो सेकंड मैच है उसका। जो भी भाई जुड़ना चाहता है वो हमसे जुड़ सकता है। चार्जेस मैंने आपको बता दिए बता दिए हैं आपको, ये बिल्कुल फ्री जैसा ही है। आपको बस एक बार व्हाट्सएप पर इंक्वायरी करनी है, आपको बस बताना है कि आपका जो लॉस है वो किस वजह से है, खुद के खेलने की वजह से लॉस हुआ है या फिर किसी टिपर को फॉलो करके लॉस हुआ है, या कोई आप फ्री रिपोर्ट किसी के देख देख के फॉलो करते हो तो उससे उसको फॉलो करके लॉस हुआ है। आपको बस ये बताना है कि आपका लॉस कैसे हुआ है और हम आपको उस पर सॉल्यूशंस देंगे कि इस रिकवरी सीरीज़ में आपका जो लॉस हुआ है वो रिकवर कैसे कराएंगे। बाकी आप हमारे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कीजिए plus nine one nine five one eight three zero five three seven two. आपको उम्दा सॉल्यूशंस यहाँ पर मिलेंगे और आपका लॉस भी रिकवर ज़रूर होगा। तो चलो चलता हूँ, इस वीडियो में बस इतना ही। Good bye.